डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर में हम ये देखेंगे कि फ्रेम्स के दरमियान लिंक्स कैसे क्रिएट किए जा सकते हैं। फ्रेम्स का जो इंतहाई पॉपुलर यूज़ है वो ये है कि आप एक पेज को दो फ्रेम्स में डिवाइड कर लेते हैं, वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली, और एक फ्रेम में आप नेविगेशन बार्स प्लेस कर लेते हैं, जबकि दूसरे फ्रेम में आप उसी बार के अगेंस्ट पेजेस लोड कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल, आपकी नेविगेशन बार में तीन लिंक्स आपने प्रोवाइड किए हैं, तो हर लिंक के अगेंस्ट जब भी आप क्लिक करेंगे तो दूसरे फ्रेम में अकॉर्डिंगली एक पेज लोड हो जाएगा। हर फ्रेम एलिमेंट को आप नेम के एट्रीब्यूट के थ्रू एक नाम दे सकते हैं, फिर इस नाम को यूज़ कर सकते हैं आप लिंक में, यानी एंकर टैग के अंदर, और बड़ी ही आसानी से उस फ्रेम में आप कोई भी पेज लोड कर सकते हैं। इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए एक तस्वीरी खाके की मदद लेते हैं। ये आप देखें, आपके सामने एक पेज बना हुआ है जो दो मुख्तलिफ हिस्सों में डिवाइड है। ज़ाहिर हमने फ्रेम की मदद से इसको वर्टिकली दो हिस्सों में तकसीम कर लिया और यहाँ पर हमने नेविगेशन बार प्लेस कर दी। आप इसको लेफ्ट मेन्यू भी बोल सकते हैं। यहाँ पर तीन लिंक्स हमने प्रोवाइड किए हैं। अब जो ही हम इनमें से किसी एक लिंक पे क्लिक करेंगे तो उस लिंक के अगेंस्ट जो भी पेज होगा वो इस वाले एरिया में लोड हो जाएगा। पूरा ये पेज रिफ्रेश नहीं होगा, बल्कि सिर्फ ये वाला एरिया चेंज होगा। अगर हम कॉम्प्लेक्स टेबल पेज वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर टेबल वाला पेज लोड हो जाएगा। नेस्टेड लिस्ट के अगेंस्ट यहाँ पर लिस्ट वाला पेज लोड हो जाएगा, and so on so forth. अगर आप इसको हॉरिजॉन्टली भी डिवाइड करें तो आप ये मेन्यू टॉप पे प्रोवाइड कर सकते हैं और कंटेंट एरिया नीचे वाला स्पेसिफाई कर सकते हैं। हम यही एग्जाम्पल प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखते हैं ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से समझ आ जाए। नोटपैड ओपन करते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे H T M L, H T M L का क्लोजिंग टैग, बॉडी का टैग यहाँ पर यूज़ नहीं होता, फ्रेम सेट, और हम इस फ्रेम को कॉलम वाइज डिवाइड कर रहे हैं, सी ओ एल एस।
यहाँ पर हम पिक्सल्स में भी वैल्यू स्पेसिफाई कर सकते हैं। लेट से हम यहाँ पर लिखते हैं 200 कामा स्टेरिक, तो इससे मुराद ये है कि विड्थ वाइज 200 पिक्सल्स पहले फ्रेम को असाइन हो जाएंगी, जैसे कि हमारा पहला फ्रेम है। अब यहाँ पर 200 पिक्सल्स इसको असाइन हो जाएंगी और उसके बाद बाकी जितना भी एरिया रह जाएगा वो दूसरे फ्रेम को असाइन हो जाएगा। आप परसेंटेज वाइज भी स्पेसिफाई कर सकते हैं, जैसे 20% या 25, जितना भी आप मुनासिब समझें। और उसके बाद ये फ्रेम सेट यहाँ पर क्लोज हुआ। यहाँ पर हमने फ्रेम सोर्स प्रोवाइड करना है। Left menu dot H T M L. इस पेज को अभी तक हमने डेवलप नहीं किया, थोड़ी देर में डेवलप करते हैं। Frame source is assign to main page. ये पेज ऑलरेडी डेवलप कर चुके हैं हम। इसका एट्रीब्यूट है नेम और इसको हमने नाम असाइन किया कंटेंट एरिया का और ये यहाँ पर हमने क्लोज कर दिया। ये वाला नेम एट्रीब्यूट स्पेसिफाई करना ज़रूरी है। नाम आप कोई भी रख सकते हैं, लेकिन हमने कंटेंट एरिया एक बेहतर सा नाम इसको असाइन किया। कंट्रोल एस। इस पेज का नाम हम रख लेते हैं frame link demo dot H T M L. अब हमने लेफ्ट मेन्यू वाला पेज डेवलप करना है और इसमें हम इन तीन पेजेस के लिंक्स असाइन करेंगे, list demo, page fragmentation demo और table demo. H T M L, closing tag of H T M L, body, body का closing tag, a href is assigned to list demo dot html, list demo, a को क्लोज किया और इसी तरह हमने table demo, page fragmentation demo, table demo, page fragmentation demo, इसको सेव किया।
Left menu dot H T M L, save. अब इसको रन करके देखते हैं। ये हमारे पास लेफ्ट मेन्यू का पेज है, लिस्ट डेमो, टेबल डेमो और पेज फ्रेगमेंटेशन डेमो, तीनों पेजेस ठीक चल रहे हैं। यहाँ पर बी आर का टैग यूज़ किया, यहाँ पर भी बी आर, और अब आप देखें कि ये न्यू लाइन पे शो होंगे। ये तीनों लिंक्स न्यू लाइन पे शो हो रहे हैं। यहाँ पर अब जो सबसे अहम चीज़ है वो है टारगेट का एट्रीब्यूट, और इसमें उस फ्रेम का नेम देंगे जिसमें हम लोड करना चाहते हैं। ज़ाहिर है हम इसको कंटेंट एरिया वाले फ्रेम में लोड करना चाहते हैं, तो इसका टारगेट कंटेंट एरिया और इन सब का टारगेट यही होगा। आप देख भी सकते हैं यह हमारा फ्रेम लिंक डेमो का पेज है और इस फ्रेम का नाम कंटेंट एरिया है। तो हमने यहाँ पर टारगेट के एट्रीब्यूट को यूज़ करना है और ये वाला पेज अब कंटेंट एरिया वाले फ्रेम में रेंडर होगा या लोड होगा। कंट्रोल एस किया। अब हम ये वाला पेज रन करते हैं। अभी हमारे पास कंटेंट एरिया में मेन पेज के कंटेंट्स शो हो रहे हैं। मेन पेज के कंटेंट्स आप देख सकते हैं, ये हमारे मेन के पेज के कंटेंट्स हैं। अब हम जो ही इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो इस एरिया में लिस्ट वाला पेज रेंडर हो जाएगा। ये देखें लिस्ट वाला पेज यहाँ पर लोड हुआ। अब हम टेबल डेमो, ये देखें कॉम्प्लेक्स टेबल जो हमने डेवलप किया था वो वाला पेज इस फ्रेम में रेंडर हो रहा है, पूरा पेज लोड नहीं हो रहा। पेज फ्रेगमेंटेशन में आप देख सकते हैं हमारा ये वाला पेज शो हुआ। आप के पी के पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर चले जाएंगे। पेज फ्रेगमेंटेशन के कॉन्सेप्ट्स ऑलरेडी हम सीख चुके हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास लेफ्ट मेन्यू है और जो भी पेजेस हैं वो अकॉर्डिंगली इस फ्रेम पर शो हो रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, इसके साथ ही हमारा ये वाला वीडियो लेक्चर ख़त्म हुआ। Stay blessed.